Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि EduTeria का जो Bihar daroga का vol:-1 practice set आया था, उसी से सेट नंबर आया आपका फाइव, फाइव नंबर होने वाला है। फोर तक आपका कंप्लीट हो चुका था। फोर तक के वीडियो को आपका playlist मिल जाएगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। साथ में Pdf भी आपको Telegram पे डेली प्रोवाइड कर दिया जाता है, वहां से जाके आप लोग सेट लगा भी सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेट नंबर फाइव के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है आपका कि भारत के महान्यायवादी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? उसे केवल भारत के उच्चतम न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है। वह उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए आर्हित होगा। वह भारत सरकार को सभी विधि संबंधी विषयों में सलाह देगा। वह ऐसा पारिश्रमिक प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति अवधारित करे। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसे केवल भारत के उच्चतम न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है। महान्यायवादी भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है और महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई करने का अधिकार होता है, ना कि केवल उच्चतम न्यायालय में। महान्यायवादी की नियुक्ति जो होता है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है तथा उसके प्रसाद पर्यंत पद धारण भी करता है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दूसरा नंबर। दूसरा नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा मूल अधिकार का भाग नहीं है? तो इसमें से जो मूल अधिकार का भाग नहीं होगा वो है पर्यावरण संरक्षण। पर्यावरण संरक्षण जो है ये मूल अधिकार का भाग नहीं है। भारत का जो संविधान है इसका भाग तीन, भारत के संविधान का भाग तीन, जिसमें अनुच्छेद बारह से लेके पैंतीस तक मौलिक अधिकार का वर्णन है, जिसमें शिक्षा का अधिकार, अस्पृश्यता संबंधी अधिकार, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों में का संरक्षण सभी मौलिक अधिकार है, जबकि पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन और वन एवं वन्य जीवों की रक्षा संबंधित धर्म, ये सभी आपका नीति निर्देशक में शामिल है। तीसरा नंबर प्रश्न है कि भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार किस अधिनियम द्वारा प्रदान किया गया था? तो इस प्रश्न का आंसर आप जानेंगे हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का। भारत शासन उन्नीस सौ उन्नीस, जिसको कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं, इसके द्वारा पहली बार भारत में महिलाओं को वोट देने का अधिकार जो है वो दिया गया था और उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज थे। भारतीय संविधान में गणतंत्रात्मक एवं प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व शब्द किस देश से लिया गया है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा फ्रांस। भारतीय संविधान में गणतंत्रात्मक प्रस्तावना, स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व, ये सभी शब्द जो है वो फ्रांस से लिया गया है। भारतीय संविधान में ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया तथा जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया प्राप्त किया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा व्यक्ति 1946 में गठित आंतरिक मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं था? तो doctor S Radhakrishnan, doctor S Radhakrishnan जो हैं ये 1946 में गठित आंतरिक मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं थे। कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर 24 अगस्त 1946 को घोषणा के तहत नवनिर्वाचित संविधान सभा से 2 सितंबर 1946 को भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया गया, जिसमें सभी जिसमें से राज जिसमें राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री, जगजीवन राम श्रम मंत्री थे, जबकि डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो थे ये प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा सही सुमेलित है? संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन अनुच्छेद दो सौ उनचालीस। राष्ट्रपति को किसी विधायक पर अनुमति देने का अधिकार अनुच्छेद 111। संसद के सत्र, सत्रावासन और विघटन अनुच्छेद पचासी। सभी सही है। क्या है? सभी सही है, ऑप्शन नंबर डी। संविधान की अनुसूची छः किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो संविधान की अनुसूची छः जो है यह लागू होता है आपका, एक तो लागू होता है आपका सिक्किम में और दूसरा मणिपुर में, option number D. Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram ये राज्यों के जो जनजाति क्षेत्र के बारे में प्रशासन का उपबंध किया गया है वो छठी अनुसूची में वर्णित है। तो असम हो जाएगा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इसमें से लागू नहीं होता है तो सिक्किम और मणिपुर में। आठ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा भारत के संविधान का संघीय लक्षण एक तो लिखित संविधान है, हमारा संविधान जो है वो कठोर संविधान है, न्यायपालिका की सर्वोच्चता, एंड नेक्स्ट आपका हो जाएगा केंद्र एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का वितरण, ऑप्शन नंबर डी। भारत के संविधान के संघात्मक लक्षणों में संविधान कठोर, संविधान केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का वितरण है, न्यायपालिका की सर्वोच्चता एवं स्वतंत्रता, द्विसदनीय विधानमंडल, ये सभी शामिल है। नौ नंबर है निम्नलिखित में से किस राज्य के विधान विधानसभा के सीटों की संख्या सर्वाधिक है? तो विधानसभा की सीटों की संख्या उत्तराखंड में, कहाँ पे? उत्तराखंड में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। उत्तराखंड में विधानसभा सीटों की संख्या सत्तर है, हिमाचल प्रदेश में सिक्सटी एट है, अरुणाचल प्रदेश में सिक्सटी है और मिजोरम में चालीस है।
नेक्स्ट है, राज्यों में मुख्यमंत्री सहित मंत्री परिषद में मंत्रियों की न्यूनतम संख्या क्या हो सकती है? बारह हो सकती है। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ का एक, चौंसठ का क चाहे वन बोले, इसमें मंत्री परिषद में मंत्रियों की संख्या के बारे में उपबंध है। इसके अनुसार किसी राज्य के मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या उस राज्य के विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की संख्या बारह से कम भी नहीं होगी। बारह नंबर, ग्यारह नंबर प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र आधिकारिक भाषा की संख्या क्या है? तो संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषाओं की संख्या की बात करें तो छः हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ में छः भाषाओं को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है। छः भाषा में अंग्रेजी है, अरबी, चीनी, फ्रांसीसी, रूसी और स्पेनिश। ये छह भाषा को जो है वो छह भाषा को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है। बारह नंबर प्रश्न है कि तुल्लाल या थुलाल किस राज्य की एकल व्यंग्यात्मक नृत्य शैली है? तो तुलाल या थुलाल नृत्य प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्यों में से एक है। यह एकल नृत्य है। इस नृत्य का उद्भव का क्षेत्र केरल के प्रसिद्ध कवि कच्चन नाबियार को दिया जाता है। केरल के कच्चन नाबियार। तो option number Kerala is the correct answer. Meguti के जैन मंदिर वर्तमान में किस राज्य में स्थित हैं? तो मेगुती के जैन मंदिर वर्तमान में कर्नाटक में स्थित है। कहाँ पे? कर्नाटक में, ऑप्शन नंबर बी। मेगुती जैन मंदिर कर्नाटक राज्य के बीजापुर जिले में स्थित है, बीजापुर जिले में। और ये मंदिर पुलकेशिन द्वितीय ने बनवाया था। प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया गया? तो प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन ग्रीस में किया गया। प्रथम प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल यूनान ग्रीस की राजधानी एथेंस में उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में आयोजित किए गए हैं और वर्ष 2020 में टोक्यो जापान में आयोजित किया गया और 2024 में कहाँ पे होगा? पेरिस फ्रांस में होगा। The struggle for India's soul के लेखक हैं, तो the struggle for India soul के लेखक हो जाएंगे शशि थरूर। क्या हो जाएंगे? Shashi Tharoor. Option number A correct answer है। The struggle for India soul Shashi Tharoor की रचना है। वहीं अगर आप पूछेंगे कि सलमान रुश्दी की क्या रचना है, तो सलमान रुश्दी की है सनराइज ओवर अयोध्या, ठीक है। और एक लॉरेन एसर का याद रखिएगा, terms and conditions, terms and condition जो है वो लॉरेन एसर का है। Let me say it now पुस्तक के लेखक हैं, let me say it now पुस्तक के लेखक हो जाएंगे राकेश मारिया। कौन है? Rakesh Maria, let me say it now के। वहीं आपका बिमल जलान की जो पुस्तक है, बिमल जलान की वो है the India story, the India story Bimal Jalan की पुस्तक है। बिल गेट्स की रचना है, बिल गेट्स की रचना है how to prevent the next pandemic. And एक प्रीति शिनॉय की रचना है, प्रीति शिनॉय की a place called home.
अगला देखते हैं, सॉरी सत्रह नंबर यहाँ पे है ना, सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध की शुरुआत के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो Lord Amherst, option number B. 1823 से लेके 1828 तक इसका कार्यकाल था, ठीक है, 1823 से 1828। इसके समय प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 26 लड़ा गया था और 26 ईस्वी में बर्मा एवं अंग्रेजों के बीच यांडबू की संधि हुई थी, यांडबू की संधि हुई थी, यांडबू की संधि हुई थी। और 1824 में जो है वो बैरकपुर का सैन्य विद्रोह भी इसी के समय हुआ था। नेक्स्ट है, भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष थे वो लाला लाजपत राय थे। कौन थे? लाला लाजपत राय। भारत में ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना एन एम जोशी द्वारा 31 अक्टूबर 1920 को बॉम्बे में की गई। इसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे और उपाध्यक्ष पूछे तो जोसेफ बैरिस्टा और महामंत्री दीवान चमनलाल बजाज थे, महामंत्री। 19 नंबर प्रश्न है कि 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। तो 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे वो सुभाष चंद्र बोस। कौन? सुभाष चंद्र बोस। कांग्रेस के हरिपुरा यानी गुजरात अधिवेशन जो कि 1938 में हुआ था, सुभाष चंद्र बोस वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी अधिवेशन में भी और पट्टाभी सीतारमैया को हराकर अध्यक्ष पद के लिए निर्वाचित हुए थे। वहीं कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पर गांधी जी से मतभेद के कारण उन्होंने क्या किया था? त्याग पत्र दे दिया था, जिसके बाद राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। 20 नंबर प्रश्न है कि पाकिस्तान के लिए अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका मोहम्मद अली जिन्ना। मार्च 1940, मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ और इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की। इस अधिवेशन में भारत से अलग एक राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई और जिन्ना ने अधिवेशन में क्या किया, अधिवेशन में भाषण देते हुए कहा कि वो अलग एक मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त और कुछ भी स्वीकार नहीं करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो सर्वोदय शब्द का प्रयोग सबसे पहले महात्मा गांधी ने किया। किसने? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने विनोबा भावे के द्वारा गांधी जी के आदर्श के प्रचार के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना किया गया था। तो विनोबा भावे के सर्वोदय शब्द का प्रयोग महात्मा गांधी ने किया था और विनोबा भावे द्वारा गांधी जी के आदर्श के प्रचार के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना किया गया था।
बाईस नंबर प्रश्न है आपका कि भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में से सबसे समय सबसे कम समय तक चला। तो सबसे कम समय तक चला 1909 Indian counselling act, option number C. Bharat में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक 1909 का इंडियन काउंसिलिंग एक्ट चला। वहीं रैमजे मैकडोनाल्ड के शब्द में ये सुधार प्रजातंत्र और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता था। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 द्वारा ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई, जिसके अंतर्गत मुसलमान के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था किया गया और गांधी जी ने कहा, मार्लो मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया। किसने कहा? महात्मा गांधी ने कहा। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर प्रथम आंग्ल बर्मा आंग्ल मराठा युद्ध। ये कथन जो है आपका कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है। तो ये प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वो सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बेरासी, ठीक है, एक मिनट, तो आपको सही बताना है। तो ये तो आपका गलत है क्योंकि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वो 1775 से बेरासी में हुआ था, इसीलिए आपका ये पहला गलत हो जाएगा। 1790 से बिरानवे में तृतीय मैसूर युद्ध, तो तृतीय मैसूर युद्ध जो हुआ था, तृतीय मैसूर युद्ध ये 1790 से बिरानवे में हुआ था, बिल्कुल आपका सही दिया हुआ है, ठीक है। 1824 से 26 में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध, तो प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध जो हुआ था, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध, ये कथन भी आपका गलत है, नहीं सही है, ये सही है, 1824 से 26 में ही हुआ था। एंड नेक्स्ट है आपका 1845 से 46 में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, ये स्टेटमेंट भी गलत है, दो और तीन ही आपका सही है, क्योंकि द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध जो हुआ था, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से लेके उनचास तक में हुआ था, ठीक है। खेरा का युद्ध कब हुआ था? तो खेरा का युद्ध 1707 में हुआ था, खेरा का युद्ध। और शंकर खेरा का युद्ध पूछे तो 1724 में शंकर खेरा का युद्ध हुआ था। पाल खेरा का युद्ध 1728 में हुआ था, पाल खेरा का। पुस्तक शाहजहांनामा के लेखक हैं, तो शाहजहांनामा पुस्तक के लेखक इनायत खां हैं। पुस्तक शाहजहां के लेखक इनायत खां हैं। ने अब इसकी अगर हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन का, तो किस मुगल शासक के दरबार में दो प्रसिद्ध संस्कृत कवि बंशीधर मिश्र एवं हरिनारायण मिश्र रहते थे? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा शाहजहां। शाहजहां के दरबार में बंशीधर मिश्र और हरिनारायण मिश्र नाम के दो संस्कृत के कवि रहते थे, ठीक है। निम्न में कौन सा कवि सगुणन संप्रदाय से संबंधित नहीं थे? तो सगुन संप्रदाय से संबंधित नहीं थे वो कबीर थे। कौन थे? कबीर। सगुन संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध कवि तुलसीदास थे, चैतन्य थे, सूरदास आदि ये सभी थे। कबीर निर्गुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध कवि थे।
नेक्स्ट प्रश्न आता है 28 नंबर, देवल अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध था। तो देवल अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में जो प्रसिद्ध था वो हो जाएगा आपका सल्तनत काल में। कब? सल्तनत काल में, ऑप्शन नंबर ए। देवल सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध था। 29 नंबर देखिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी थी। तो मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी थी एडवर्ड थॉमस। किसने? एडवर्ड थॉमस ने, option number C. Muhammad bin Tughlaq को एडवर्ड थॉमस ने प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी थी। मोहम्मद बिन तुगलक ने जिन प्रभु सूरी नामक जीन प्रभु सूरी नामक जैन साधु को अपने दरबार में बुलाकर सम्मान किया था। 29 नंबर प्रश्न देखते हैं, सॉरी 29 नंबर तो हो गया, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30। सैदव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ? तो सैदव सभ्यता का महान स्नानागार जो है ये मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुआ। कहाँ से? मोहनजोदाड़ो से। सैदव सभ्यता के महान स्नानागार के साक्ष्य मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ, जिसकी लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर 55 मीटर, चौड़ाई पूरब से पश्चिम की ओर 33 मीटर है। इसके मध्य स्थित स्नान कुंड 11.8 मीटर लंबा और 7.01 मीटर चौड़ा एवं 2.43 मीटर गहरा है। ठीक है, 31 नंबर प्रश्न है कि किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्री कहा गया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा अथर्ववेद में, ऑप्शन नंबर डी। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्री कहा गया। ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद का महत्व इस बात में है कि इस समय सामान्य मनुष्यों के विचार तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है और अथर्ववेद कन्याओं की जन्म की निंदा भी करता है। आगे देखेंगे कि निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं है। तो अशोक के साम्राज्य में श्रीलंका सम्मिलित नहीं था, श्रीलंका अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था। अशोक द्वितीय शिलालेख से स्पष्ट होता है, द्वितीय शिलालेख से कि भारत में अशोक का अधिकार चोल, पांड्य, उसके बाद सती पुत्र, केरल पुत्र और ताम्रपर्णी जो श्रीलंका को छोड़कर सर्वत्र था, क्योंकि इन राज्यों को सीमावर्ती राज्य कहा गया है, इसीलिए। अगला है कि पंचानवेवां ऑस्कर अवार्ड के तहत नाटू नाटू गाने को सर्वश्रेष्ठ गाने का अवार्ड दिया गया। इस गाने के संगीतकार हैं, तो नाटू नाटू गाने के सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया है। इस गाने के जो संगीतकार हैं एम एम किरवानी हैं। कौन है? M M Keeravani, option number A. और ये बात करते हैं इस गाने के संगीतकार तो एम एम किरवानी है और नाटू नाटू को सर्वश्रेष्ठ संगीत का अवार्ड दिया गया है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। Gas authority of India GAIL, GAIL के नए निदेशक कौन बने? तो गेल के नए निदेशक बने हैं संदीप कुमार गुप्ता। संदीप कुमार गुप्ता। महारत्न कंपनी गेल की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था और इसके नए निर्देशक संदीप कुमार गुप्ता बने हैं। अभी वर्तमान में महारत्न कंपनियां की संख्या कितनी है? बारह है।
आईएनएस बेला स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को किस देश ने विकसित किया? तो आईएनएस बेला स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को जो विकसित किया है वो है फ्रांस। किसने? फ्रांस ने। फ्रांस ने इसे विकसित किया है और राफेल लड़ाकू विमान को भी फ्रांस ही विकसित किया था, राफेल को भी। छत्तीस नंबर है, हाल ही में आए मैडस तूफान का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया? तो मैंडस तूफान का नामकरण यूएई ने किया है। किसने किया है? यूएई ने किया है। इस तूफान की उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी में हुआ था और इस तूफान का नामकरण यूएई के द्वारा किया गया है। आगे देखते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न, हाल ही में तेजपुर लीची को जीआई टैग दिया गया, इसका संबंध किस राज्य से है? तो तेजपुर लीची को जीआई टैग दिया गया, इसका संबंध असम से है, असम से, ठीक है। और बिहार के शाही लीची का जीआई टैग बिहार को प्राप्त है, शाही लीची का। हाल ही में बालकृष्ण दोषी का निधन हो गया, उनका संबंध था। तो बालकृष्ण दोषी का जो संबंध था वो वास्तुकला से था, वास्तुकला से। बालकृष्ण दोषी का 24 जनवरी 2023 को इनकी जो है वो निधन हो गई। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के नए अध्यक्ष कौन बने? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो हो जाएंगे आर के सिंह। कौन बने हैं? आर के सिंह। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना दो हज़ार पंद्रह, 2015 में और फ्रांस तथा भारत के सहयोग से किया गया था, फ्रांस और भारत के सहयोग से, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष आर के सिंह हैं। चालीस नंबर प्रश्न है कि जलदूत ऐप को किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? तो जलदूत ऐप को जो है वो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। देश भर में चयनित कुओं में जल स्तर को बढ़ाने के उद्देश्य से जो है इस ऐप को विकसित किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। भारत तथा अमेरिका के मध्य सातवां संगम अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो भारत और अमेरिका के मध्य सातवां संगम अभ्यास का आयोजन किया गया है गोवा में। कहाँ किया गया? गोवा में किया गया। संगम अभ्यास भारत और अमेरिका के मध्य होने वाला एक नौसेना अभ्यास है और इसका आयोजन गोवा में किया गया। आगे देखते हैं बयालीस नंबर प्रश्न, भारत पाकिस्तान सीमा पर सुरक्षा के उद्देश्य से बीएसएफ द्वारा कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? तो बीएसएफ के द्वारा जो ऑपरेशन चलाया गया है वो ऑपरेशन अलर्ट है। क्या है? Operation alert. BSF द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर अधिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से ऑपरेशन अलर्ट चलाया गया है। तैंतालीस नंबर प्रश्न है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में कौन सा देश प्रथम स्थान पे है? तो इसका आंसर हो जाएगा डेनमार्क। कौन हो जाएगा? डेनमार्क। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में प्रथम स्थान पे डेनमार्क है, जबकि भारत का स्थान इसमें पूछे तो आठवां है। भारत का स्थान आठवां है।
नेक्स्ट है, आम बजट 2023 से 24 के तहत मनरेगा के लिए कितनी राशि आवंटित हुई है? तो आम बजट 2023 से 24 के तहत मनरेगा के लिए जो राशि आवंटित की गई है वो साठ हज़ार करोड़ है, साठ हज़ार करोड़। जबकि जल जीवन मिशन के लिए, जल जीवन मिशन के लिए सत्तर हज़ार करोड़ है, सत्तर हज़ार करोड़। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका पैंतालीस, डिजिटल शक्ति 4.0 कार्यक्रम की शुरुआत की गई। तो डिजिटल शक्ति 4.0 कार्यक्रम की जो शुरुआत की गई महिला आयोग द्वारा, किसके द्वारा? महिला आयोग के द्वारा। और राष्ट्रीय महिला आयोग ने इसकी जो है शुरुआत की है और इसका शुरुआत 16 नवंबर 2022 को किया गया, 16 नवंबर 2022 को किया गया। अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित सुश्री सरिता का संबंध है। तो अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित सुश्री सरिता का संबंध कुश्ती से है। किससे है? कुश्ती से, ऑप्शन नंबर बी। सुश्री सरिता का संबंध कुश्ती खेल से है। इन्हें 2022 के लिए अर्जुन पुरस्कार हेतु चुना गया और वर्तमान में अर्जुन पुरस्कार 2022 हेतु कुल 25 खिलाड़ी का चयन किया गया, 25। फीफा अंडर 20 महिला विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कोस्टारिका में। फीफा अंडर 20 महिला विश्व कप 2023 का आयोजन कोस्टारिका में किया जाएगा और फीफा अंडर 20 पुरुष विश्व कप का आयोजन इंडोनेशिया में होगा, पुरुष का। महिला सशक्तिकरण पर जी ट्वेंटी का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो महिला सशक्तिकरण पर जी ट्वेंटी सम्मेलन का जो आयोजन किया गया है ये किया गया है आपका कहाँ पे? आगरा में। 11 से 12 फरवरी, 11 से 12 फरवरी को महिला सशक्तिकरण पर जी ट्वेंटी देशों के दो, दो दिवसीय सम्मेलन आगरा में संपन्न हुआ और इस सम्मेलन की अध्यक्षता फिक्की के अध्यक्ष डॉक्टर रेड्डी के द्वारा किया गया, जो फिक्की के अध्यक्ष हैं। विश्व दाल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व दाल दिवस 16 फरवरी को मनाते हैं। कब? 16 फरवरी को। प्रतिवर्ष 16 फरवरी को विश्व दाल दिवस मनाया जाता है और सबसे पहले इसकी शुरुआत 2018 में हुई थी, 2018 में। डुरंड कप के विजेता हैं, तो डुरंड कप के विजेता बेंगलुरु हैं। डुरंड कप 2022 के विजेता बेंगलुरु टीम है, जिसने मुंबई सिटी को हराकर यह खिताब जीता था, मुंबई सिटी को हराकर। गोल्डन ग्लोब अवार्ड हेतु किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया? तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड हेतु जो फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है द फैबलमैन्स। क्या है? The Fabelmans, option number A. 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया और इस फिल्म के जो निर्देशक हैं स्टीवन स्पीलबर्ग हैं, स्टीवन स्पीलबर्ग।
रक्सौल हल्दिया ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे की शुरुआत किस वर्ष तक की जाने की घोषणा की गई है? तो रक्सौल हल्दिया ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे की शुरुआत जो की जाने की घोषणा की गई है 2023 तक। कब? 2023 तक। बिहार के रक्सौल से पश्चिम बंगाल के हल्दिया तक ग्रीनफील्ड का निर्माण 2023 तक शुरू करने की घोषणा की गई और इसकी लंबाई छह सौ पंचानवे किलोमीटर होगा और लागत चौवन हजार करोड़ का है। तिरपन नंबर प्रश्न है कि हाल ही में घोषणा के अनुसार बिहार के किस जिले में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर खोलने की घोषणा की गई? तो इस वाटर स्पोर्ट्स सेंटर खोलने की घोषणा कैमूर में की गई है, बिहार के कैमूर में। कैमूर जिले में जो है वाटर स्पोर्ट्स सेंटर खोलने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट प्रश्न आते देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन, अभी हाल ही में किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया? तो किसे दिया गया है? तो हाल ही में जो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा आपको दिया गया है। वर्तमान में भारत में आठ पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है। गुजरात इलेक्शन 2022 के बाद आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया। फीफा विश्व कप 2022 किस टीम को फीफा फेयर प्ले अवार्ड दिया गया? तो इंग्लैंड को दिया गया। फीफा विश्व कप 2022 का खिताब अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर जीता और इसमें फेयर प्ले अवार्ड का खिताब इंग्लैंड, इंग्लैंड को दिया गया। छप्पन नंबर प्रश्न है कि वन, भारत वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक मैंग्रोव वाले राज्य हैं। तो सर्वाधिक मैंग्रोव वाले राज्य जो हो जाएंगे वो है आपका Paschim Bengal, option number A. Bharat one report 2021 के अनुसार भारत में कुल मैंग्रोव वन उनचास सौ बिरानवे वर्ग किलोमीटर है और सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वाले राज्य पश्चिम बंगाल और दूसरा स्थान गुजरात का है। राष्ट्रपति चुनाव 2022 हेतु कुल कितने वोट पड़े? तो कुल सैंतालीस सौ चौवन वोट पड़े। कितना? सैंतालीस सौ चौवन वोट पड़े हैं। राष्ट्रपति चुनाव 2022 हेतु कुल चार राउंड में वोट की गिनती की गई थी, जिसमें कि कुल मिलाकर सैंतालीस सौ चौवन वोट पड़े थे और सैंतालीस सौ एक वोट वो वैध थे। सैंतालीस सौ एक वोट क्या थे? वैध थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अट्ठाईस सौ चौबीस वोट पड़े थे। निम्नलिखित में कौन सा ग्रह सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाता है? तो सबसे कम समय में बुध चक्कर लगाएगा। सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित बुध होता है जो कि सबसे छोटा ग्रह है और ये मात्र अट्ठासी दिनों में सूर्य का चक्कर लगा लेता है। विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप हैं, तो एक तो ऑस्ट्रेलिया है, दूसरा यूरोप है। विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया और यूरोप हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से महाद्वीप का अगर आरोही क्रम आप देखेंगे तो सबसे पहले छोटा में ऑस्ट्रेलिया, फिर यूरोप, फिर अटलांटिका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका और एशिया हो जाएगा। सबसे बड़ा एशिया है।
नेक्स्ट है, प्रायद्वीप भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो प्रायद्वीप भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। कौन है? Anaimudi, option number C. प्रायद्वीप भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है और इसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। इसका विस्तार पश्चिमी घाट तक है, पश्चिमी घाट तक। नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? तो नेलांग घाटी उत्तराखंड में है। कहाँ पे? उत्तराखंड में है। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में स्थित है और ये गंगोत्री राष्ट्रीय पार्क का एक भाग है, गंगोत्री राष्ट्रीय पार्क का। नीली क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो नीली क्रांति की शुरुआत जो हुई थी वो पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। कब? पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। मछलियों एक मछली एवं उत्पादों को बढ़ाने हेतु नीली क्रांति को अपनाया गया था और इसकी शुरुआत पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान 1970 में किया गया था। आगे देखते हैं तिरसठ नंबर प्रश्न। तिरसठ नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी से प्राप्त होता है? तो पौधों को सबसे ज़्यादा पानी जो प्राप्त होगा वो लोम मिट्टी से होगा। लोम मिट्टी या फिर दोमट मिट्टी के नाम से जाना जाता है और ये जो मिट्टी होता है कृषि के लिए नमी धारण करने की क्षमता इसमें सबसे ज़्यादा होती है। डार्लिंग श्रृंखला ऑस्ट्रेलिया के किस तट पर अवस्थित है? तो डार्लिंग श्रृंखला ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पश्चिमी तट पर है, दक्षिणी पश्चिमी तट पर है। डार्लिंग ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी पश्चिमी तट पर स्थित है और ये मर्ले डार्लिंग बेसिन तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी से बना समतल उपजाऊ मैदान है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के भाग है, तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के भाग है सोमालिया है, इथोपिया है और जिबूती है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। सोमालिया, इथोपी और इथोपिया और जिबूती, ये तीनों जो है आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका। देखिए इसमें दिया है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका के भाग हैं, ये तीनों इसका भाग है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका अफ्रीका के उत्तरी पूर्वी भाग में स्थित भौगोलिक क्षेत्र है और इसका जो आकार है वो हॉर्नी यानी सिंह जैसा है। सोमालिया, इथोपिया, जिबूती इसके एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका छियासठ नंबर, वह कौन सा उपकरण है जो ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्तित कर देता है और आमतौर पर एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल में बदल देता है? तो वो ट्रांस ट्रांसड्यूसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Transducer, option number B. Transducer एक ऐसा उपकरण होता है जो ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर देता है और आमतौर पर यह एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल में बदलने का कार्य भी करता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कौन थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन प्रक्रिया का उदाहरण है? तो थर्मोन्यूक्लियर थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन प्रक्रिया का जो उदाहरण हो जाएगा वह है हाइड्रोजन बम। कौन है? Hydrogen bomb. Thermonuclear fusion प्रतिक्रिया का उदाहरण हाइड्रोजन बम है। अत्यधिक उच्च टेम्परेचर पर होने वाली परमाणु प्रतिक्रियाओं को थर्मोन्यूक्लियर प्रक्रिया कहा जाता है और इस प्रक्रिया का उपयोग हाइड्रोजन बम बनाने में किया जाता है।
विद्युत मोटर के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? तो विद्युत मोटर के संबंध में आप देखेंगे इसमें गलत हो जाएगा कौन सा, तो दिया है कि विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है, सही है। दूसरा है कि दिष्ट दिष्ट धारा सर्वत्रिक विद्युत मोटर, ये विद्युत मोटर के प्रकार है, ये भी सही है। विद्युत मोटर केवल दिष्ट धारा द्वारा संचालित होते हैं, ये कथन जो है आपका गलत है, ऑप्शन नंबर सी। विद्युत मोटर एक विद्युत यांत्रिक मशीन है जो विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में बदलता भी है और ये फैराडे द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत पर आधारित है। विद्युत मोटर दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा दोनों द्वारा संचालित किया जाता है, इसीलिए आपका जो है ये सी गलत हो जाएगा। ओम का नियम डैश और डैश के बीच संबंध का वर्णन करता है। तो ओम का जो नियम होता है वो विद्युत धारा और विभवांतर के बीच के संबंध का वर्णन करता है। ठीक है, किसके किसके बीच? विद्युत धारा और विभवांतर के बीच। इसके अनुसार जो नियत ताप पर एक चालक से गुजरने वाली धारा चालक पर विभवांतर के सीधे समानुपाती होता है, यानी I directly proportional होता है भी के। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन न्यूटन की गति से तीसरे नियम के लिए सही है? तो न्यूटन की गति के नियम के अकॉर्डिंग, तीसरा नियम के अकॉर्डिंग जो सही होगा, मान न्यूटन के गति का तृतीय नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं, है ना। और न्यूटन के गति के तीसरे नियम के लिए बल अलग अलग, बल जो होता है वो अलग अलग, बल अलग अलग निकाय पर विपरीत दिशा में लागू होता है, इसीलिए आपका आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। निम्नलिखित में किस प्रकार की किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती है? तो किस प्रकार की किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती है? तो वो है एक्स किरणें। एक्स किरणें जो है ये पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती है। एक्स किरणें एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण है जिसकी तरंग दैर्घ्य टेन का पावर माइनस टेन से लेकर टेन का पावर माइनस एट मीटर तक होती है और ये चिकित्सा में निदान के लिए सर्वाधिक प्रयोग की जाती है। ठीक है, निम्न में से क्या तरंग की विशेषता नहीं है? तो इसमें तरंग की विशेषता जो है वो माध्यम नहीं है, माध्यम नहीं है, माध्यम तरंग की विशेषता नहीं है, जबकि तरंग दैर्घ्य हो गया, फ्रीक्वेंसी हो गया, आयाम हो गया, ये सभी आपकी तरंग की विशेषता है। इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण आपका निष्क्रियण हो जाएगा, निष्क्रियकरण। वह परिवर्तन जिसमें एक अथवा एक से अधिक नए पदार्थ बनते हैं रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। और ये जो निष्क्रियकरण है इसी को हम उदासीनीकरण भी कहते हैं और यह एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन है।
निम्नलिखित में से किसने यह प्रस्तावित किया था कि प्रत्येक तत्व में एक विशेष परमाणु द्रव्यमान होता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा Dalton, option number B. John Dalton ने पदार्थ की संरचना संबंधित सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जो कि डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के नाम से जानते हैं। और इन्होंने प्रस्तावित किया था कि जो प्रत्येक तत्व होता है, प्रत्येक तत्व में एक विशेष परमाणु द्रव्यमान होता है। ये डाल्टन का स्टेटमेंट था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका 75, लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्न में क्या मिलाया जाता है? तो लोहे को मजबूत और कठोर बनाने के लिए उसमें जो है कार्बन मिलाते हैं। क्या मिलाते हैं? कार्बन मिलाते हैं। देखिए शुद्ध रूप में लोहे की सामर्थ्य यानी स्ट्रेंथ जो होता है वो कम होता है, और लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के, इसकी सामर्थ्य को बढ़ाने के लिए जो होता है उसमें कार्बन की कुछ मात्रा मिलाई जाती है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन की वह अधिकतम संख्या जो बाह्यतम कक्षा में रह सकता है, वो हो जाएगा आपका 8। इलेक्ट्रॉन के बाह्यतम कक्षा में 8 जो है वो रह सकता है, है ना। निम्नलिखित में से किस नियम के अनुसार गैस का आयतन गैस के दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट हो जाएगा, ए। देखिए बॉयल का नियम आपने पढ़ा होगा। बॉयल का नियम जो होता है उसके अनुसार स्थिर ताप पर किसी गैस का आयतन गैस के दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन बाई पी के, जिसमें आपका जो भी और पी होता है ना वो स्थिरांक होता है, स्थिरांक होता है पी और भी, ठीक है। आगे देखते हैं पीएच में मान 7 से लेके 14 में वृद्धि निम्न में से क्या प्रतिनिधित्व करती है? अच्छा, पीएच का मतलब आप लोग कितने आदमी जानते हैं, कमेंट करके जरूर बताएंगे कि पीएच एक्चुअली है क्या, पीएच का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो पीएच के मान 7 से लेके 14 में वृद्धि निम्न में से किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ओ एच माइनस आयन का, ओ एच माइनस आयन के सांद्रता में वृद्धि का, जो विलयन की अम्लता और क्षारकता को दर्शाती है। किसी भी विलयन का अगर पीएच मान संख्यात्मक रूप से द्रवभूत हाइड्रोजन आयन विक्षोभ के लघुगणक के बराबर होता है तो पीएच मान 7 से 14 में वृद्धि हो जाती है और O H, O H minus ion सांद्रता में वृद्धि का प्रतिनिधित्व करती है। नेक्स्ट है कि fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine और सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो इस सभी को सामान्यतः हैलोजन के नाम से जानते हैं। हमारे पीरियडिक टेबल में 17 वर्ग होते हैं। 17 वर्ग में स्थित 5 तत्व fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine को सामान्यतः हैलोजन के नाम से जानते हैं। और इन तत्वों में एस्टेटीन, एटी इसको लिखते हैं, एक रेडियो एक्टिव तत्व है। निम्नलिखित 4 तत्वों में से 3 तत्व किसी न किसी प्रकार से एक समान है जबकि एक भिन्न है, वो कौन सा तत्व भिन्न है? तो जर्मेनियम, सिलिकॉन और गैलीलियम तीनों एक है लेकिन पोटेशियम अलग है। जर्मेनियम, सिलिकॉन और गैलीलियम हमारे आवर्त सारणी में पी ब्लॉक के एलिमेंट है, वहीं आपका पोटेशियम जो है वो एस ब्लॉक का एलिमेंट है।
अमोनिया सल्फेट का रासायनिक सूत्र होता है, तो अमोनिया सल्फेट का रासायनिक सूत्र होता है N H four whole two S O four. ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। साइटोप्लाज्म एक जेली जैसा द्रव होता है जो मौजूद होता है, तो साइटोप्लाज्म एक जेली जैसा द्रव होता है जो मौजूद होता है हमारे केंद्रक और के कोशिका झिल्ली के बीच। ऑप्शन नंबर ए। कोशिका द्रव एक जेली पदार्थ जैसा होता है जो केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच पाया जाता है। कोशिका द्रव में अनेक कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होता है। कोशिका के अन्य संघटक और कोशिका अंग कोशिका द्रव में भी पाए जाते हैं। ठीक है, किस प्रकार के ऊतक में एक समान कार्य करने वाली विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होती है? तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर जटिल ऊतक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जटिल ऊतक। ऑप्शन सॉरी गलत बता दी क्या? हाँ, जटिल ऊतक हो जाएगा। आंसर यहाँ दिया हुआ है, मैं यहाँ टिक कर रही थी। जटिल ऊतक एक ही प्रकार की विशेष कार्य करने वाली विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं का समूह जटिल ऊतक कहलाता है और जाइलम और फ्लोएम जटिल ऊतक के एग्जाम्पल हैं। जीन उत्परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो जीन उत्परिवर्तन जो होता है वो नाइट्रोजनी क्षारों के अनुक्रम में परिवर्तन के कारण होता है। Option number C. नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका कि निम्नलिखित में कौन अकौरुक अकशेरुकी प्राणियों में शामिल नहीं है? अकशेरुकी प्राणी में शामिल नहीं है तो सर सरीसृप हो जाएगा। ठीक है, इसको बोलते हैं अकशेरुकी, इसको बोलते हैं अकशेरुकी। ठीक है, प्राणियों में शामिल नहीं है, वो हो जाएगा सरीसृप। जिन जंतुओं में मेरुदंड नहीं पाया जाता है वो अकशेरुकी जंतु कहलाता है और जिनमें पाया जाता है उसको क्या कशेरुकी जंतु कहते हैं। तो अकशेरुकी में आपका एरक्रीड हो जाएगा, स्पंज, कीट, मोलस्का, आर्थ्रोपोडा आ जाएगा। और कशेरुकी तंतु में आ जंतु में आ जाएगा मछली, उभयचर, सरीसृप, स्तनधारी, ये सभी आ जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं छियासी नंबर। छियासी नंबर प्रश्न कह रहा है कि किसी व्यक्ति के पाचन तंत्र की जांच करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा एंडोस्कोप। एंडोस्कोप उपकरण का एंडोस्कोप उपकरण का उपयोग शरीर के आंतरिक अंगों की जांच के लिए किया जाता है, जबकि माइक्रोस्कोप का यूज हम कहाँ करते हैं? माइक्रोस्कोप का, तो माइक्रोस्कोप का उपयोग आंख से न दिखने वाले सूक्ष्म जीव वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। और रेडियोग्राफ का उपयोग जो हम करते हैं वो चिकित्सा विभाग में एक्सरे के रूप में की जाती है और यह शरीर के आंतरिक ढांचे को समझने में सहायता भी करता है। निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? वो हमारा अग्र मस्तिष्क है। क्या है? अग्र मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क जो है ये हम हमारे मानव शरीर का वो हिस्सा होता है जो जिसमें विचारों का संग्रह होता है।
किसी जंगम जोड़ की दो हड्डियों के बीच पाए जाने वाले स्नेहक पदार्थ को क्या कहा जाता है? मूवेबल ज्वाइंट जो होता है, जहाँ पे हम लोग हमारा बॉडी मूव करता है, वहाँ पे जो हड्डियाँ पाई जाती हैं उसमें स्नेहक पदार्थ क्या होता है? तो साइनोवियल द्रव होता है। उसमें क्या होता है? साइनोवियल द्रव होता है। कि, किसी जंगम जोड़े के दो हड्डियों के बीच पाए जाने वाला स्नेहक पदार्थ साइनोवियल द्रव होता है। आयोडीन निम्न में से किसके संश्लेषण के लिए आवश्यक है? तो आयोडीन जो है वो थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए आवश्यक है, थायरोन के थायरो, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए। नब्बे नंबर प्रश्न है कि किस विटामिन की कमी से बच्चों में रिकेट्स नामक रोग होता है? तो बच्चों में रिकेट्स नामक रोग विटामिन डी की कमी से होता है। वही विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, बी की कमी से बेरी बेरी और सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। मानव शरीर में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज क्या है? Antibiotics, option number C. मानव शरीर में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज एंटीबायोटिक है, जो हमारे जीवाणु विकास को क्या कर देता है? रोक देता है। बिरानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से उत्पादन एकाधिकारी प्रतियोगिता को सूचित करते हैं? विभेदित उत्पाद, क्रेताओं एवं क्रेताओं की बड़ी संख्या, प्रवेश रोध, समांगी उत्पाद। आंसर नंबर आपका जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, एक और दो करेक्ट है। विभेदित उत्पाद और क्रेताओं एवं विक्रेताओं की संख्या एकाधिकार प्रतियोगिता को सूचित करता है, एकाधिकार प्रतियोगिता को सूचित करता है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी का मुख्यालय अवस्थित है। तो यूएनडीपी का मुख्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और जो है यह गरीबी उन्मूलन, असमानता, गरीबी उन्मूलन, अनसमानता, असमानता को कम करने के लिए काम करता है। और इसके अलावा देश के डेवलपमेंट को भी बढ़ावा देने के लिए नीति, नेतृत्व, कौशल साझेदारी, क्षमता, संस्थागत क्षमताओं को विकसित करने और लचीलापन बनाने में भी मदद करता है। चौरानवे नंबर प्रश्न है कि न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास किस पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता दिया गया? तो नौवीं पंचवर्षीय योजना। नौवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास को दिया गया। अगला है कि भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ है? इरडा जिसको बोलते हैं, इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। भारतीय बीमा विनायक विकास प्राधिकरण का हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। और यह कैसी संस्था है? तो यह जो है एक स्वायत्त और वैधानिक निकाय है जिसे बीमा को विनियमित और बढ़ावा देने का काम सौंपा जाता है। अब यहाँ पे आपका चार प्रश्न जो है वो रीजनिंग मैथ का है, इसे देख लीजिए। वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसे बारह, पंद्रह, इक्कीस और अड़तालीस से भाग देने पर सात शेष बचे? कुछ नहीं करना है, सिंपल सबका एलसीएम निकाल लीजिएगा, सात सात उसमें जोड़ दीजिएगा, आंसर जो आएगा वही इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो मेरे अकॉर्डिंग आंसर इसका हो जाएगा सैंतालीस वाला ऑप्शन ए।
तीन संख्याओं का औसत इतना दिया हुआ है, पहली संख्या, दूसरी संख्या आधी और तीसरी द्विगुनी है, तो दूसरी संख्या क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा चालीस हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। और 98 नंबर आंसर जो हो जाएगा 98 का देख लीजिए डी हो जाएगा 98 का। और इसका जो एग्जैक्ट आंसर आएगा मैं आपको बता दूं सैंतीस पूर्णांक सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो इसका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। निन्यानवे नंबर निन्यानवे नंबर प्रश्न का आंसर ए है और हंड्रेड नंबर का बी है। तो ये आपका सौ प्रश्न का सीरीज था जो समाप्त हो गया है, practice set नंबर पाँच। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।